आदिन नदाना विर्मनी सिखा पढ़िंसमादिया ले स्रीमा, स्रीमा गडिका यानि जो स्रीमा प्रोस्टिटूट है या स्रीमा जो वैस्या है उसकी कहानी है वैस्या को गडिका बोलते हैं और नगरवदु भी बोलते हैं ये गाथा कथा नंबर 147 है स्रीमा बहुत सुंदर होती है उच समय सारे एरिया के अंदर जो राजगीर या राजगीर है जो जगे है वहाँ पर गडिका और जो नगरवदु है उसका पिर्चलन है यानि कि कोई महिला जिसको सारी लोग मिलके ऐसा कहते हैं कि हम इससे शादी करना चाहते है या उसकी बहुत ज़्यादा डिमांड होती है या जब बहुत ज़्यादा लोग कहते हैं कि हम शादी करेंगे पढ़न लेती थी, भगवान बुद्ध की जब वो प्रवचनों को उसने सुना और देशना को सुना तो वो सोतापन हो गई, उसको जीवन समझ में आ गया और भिकु अक्सर उसके यहां जाया करते थे और वो भिकु को दान दिया करते थे, क्योंकि भिकु तो सभी जिगे जा विहार में आया था, उसने स्रीमा को देखा और स्रीमा को देखके उसके राग में मोहित हो गया, उसे मोह में पढ़ गया, और वो कभी-कभी बिना टाइम के भी स्रीमा को देखने के लिए, भिक्का याने के पिंड के लिए, खाने के लिए, मांगने के लिए जाता था, वह श्रीमा उसको जैसे सब को भिक्कू को दान देती थी उसको भी देती थी भिक्को में चर्चा चली कि ये जो भिक्कू है ये स्रीमा के आसपास में खास तोर से पिंड चारिका के लिए जाता है बात भगवान के कानों तक भी पहुंची भगवान तो सारा ध्यान रखते थे अचानक हुआ ऐसा कि स्रीमा एक दो दिन बीमार हुई और मर गई मरने के जब वो मर गई भगवान के पास ख़बर आई कि स्रीमा मर गई है तो भगवान ने राजा बिम्बी सार से कहा, बिम्बी सार का उसमराज था, कि सिरीमा की जो लास है डेड वोडी है, उसको कच्चे जो समचान है उसमें डालें, पक्के में डालेंगे तो जला देंगे या गार देंगे, कच्चे में ऐसी छोड़ देते थे ताकि भेड़ी ये कुत्ते जानवर उस लास को खा सके और अपना काम चुला सके और उन्होंने ये कहलवाया कि स्रीमा की लास को कुत्ते और भेड़ी ये ना खाए इसलिए उसकी रक्षा के लिए दो-चार सिपाई वहां लगा देना राजा ने वैसा ही किया भगवान अपने भिक्कु संके साथ में वहां पौँचे और वहां पौँचके उन्होंने श्रीमा की लास के आसपास देखा संसान घाट में और उस सामनेर को भी लेके गए जो आशक था जो उसके उपर मो में था जो राग में था उसने भी वहाँ स्रीमा की लास को देखा क्योंकि ने नी तजा तजा लास थी ज्यादा कुछ बिगरता नहीं है जो नी तजा लास थी है भगवान ने बिंवी सार से कहा के पूरे नकर में पूरे राजगीरी में ढिहधोरा पिटवा दो कि जो स्रीमा के साथ में रात बिताना चाहता है वो अब 500 काशापण में यानि 500 मुद्राओं में रात बिता सकता है वो समसान में यहां है कोई नहीं आया तो अगले दिन मुनादी कराई कि जो रात बिताना चाहे तो 2500 मुद्राओं में कर ले और फिर अगले दिन मुनादी कराई कि पचास मुद्राव में कर ले और फिर अगले दिन मुनादी कराई कि वो फिरी आए और उसके साथ राज बता ले तब तक last full का सण कर मोटी हो गई और वो बुरी तरह से खराब हो गी थी अब वो देखने लायक नहीं थी क्योंकि उसमें बदू बहुत ज़दा आ रहे थी कच्चा समसान में ऐसी पड़ी हुई थी लास तो वैसे भी क्योंकि हाई प्रोटीन होते हैं बोडी में मास के तो लास बोजली सरती है और लास जब सरती है तो उसके जितने भी छेद होते हैं जितने भी इंपुट होते हैं यानि सरीर में इंटेक के और आउटेक के खाने के और निकालने के जितने भी छेद होते हैं चाहे वो नाख है, चाहे मूँ है, चाहे आख है, चाहे कान है, चाहे जहाँ से खाना निकलता है वो है, या जहाँ से पेशाब निकलता है वो है, वो जितने भी सब्दे हैं, या जो जितने भी छेदे हैं, या हमारी स्किन के जो छोटे-छोटे रोम छेदे हैं वो, उन मैंसे तलपधात निकलना सुरू हो जाता है अपने आप क्योंकि उन छेदों में खटा होता है वो सड़कर पानी और वो बहना सुरू हो जाता है और देज़े देज़े वो डिकंपोज खराब और गल्नी सुरू हो जाती है लाज तो सामनेर को उन्होंने देखा भगवान ने कि अब इसके मन पे क्या फरक पड़ रहा है क्या ने पड़ रहा है और फिर वहां उन्होंने कहा कि देखो इस लहाज को ध्यान से देखो कि लोग इसके साथ एक रात बिताने के लालायत होते थे और लोगों का सपना होता था जिनके पास पैसे होते थे और ना भी होते थे तो वो दुनिया वर का पैसा है खटे करके लाते थे, महनत करते थे हजार मुद्राय इसको देने के लिए ताकि इसके साथ एक रात बिता सके और अब इसके साथ कोई फिरी भी रात बिताने के लिए तियार नहीं है ये जीवन का सत्य है, ये जीवन का निच्च है क्योंकि हर एक चीज अनिच्च होती है, चाए वो कैसी भी है, वो सब खतम होनी होती है चाहें वो सरीर है, चाहें परत्वी है, चाहें अगनी है, चाहें सूरज है, चाहें बायू मंडल है चाहें कोई भी सामान है, चाहें मनुस्य है, कोई भी है अगर कहीं निच्चे है तो वो सिर्व निबान है निबान परम सुख है, वो ही परम निच्चे है और कोई भी सत्य नहीं है और कोई ऐसा नहीं है जो ना बरलता हो बागी सब बदल जाते हैं निब्बान को छोड़के ये बात उस भिक्कू को समय में आई और फिर उसका जो राग और मोर मूता थी वो खत्म हुई उसना अपना ध्यान में पसना साधना में लगाना शुरू किया भगवान बुद्ध अक्सर समचान घाट में मट घाट में या डैड़ बोड़ी के आसपास अपने विक्कों के साथ में जाते थे उनको लेकर जाते थे या उनको कहते थे कि ऐसी भावना करो जैसे तुमारा सरीर अब मर गया है चल रहा है ऐसा सोचना सुरू करो ऐसा देख बफ़ास समुश सितक आतुरंग भhu संकपन यस नथी दुवंघ हृति पसचित कतंग बिम्भ पस माने देखो चित कतंग माने होता है सुसजित ये अच्छा जैसकितना चित तो मन को बोलते हैं यानि मन को मोने वाला कतंग, कतंग माने किया हुआ, यह जो बिम्ब है, बिम्ब माने आकरती, यानि इस आकरती को देखो जो पड़ी हुई है, बेसिकली वो स्रीमा की जो लहास है, उसको कह रहे हैं, कि देखो यह जो दिलकस है, जो दिलको अच्छी लगती है, उस आकरती को, उस पृतिविम को देखो अरू कायंग समुस सितंग अरू कायंग का मतलब होता है अरू माने होता है वण वण माने घाव या नासूर यानि कि अरू कायंग जिसमें घाव भरे हुए हैं ऐसी काया को देखो अरू कायंग गाव वाली सरडी हुई काया को देखो जिसमेंसे सारे छेदों मैंसे पानी निकल आए समुष सितंग समुष सितंग का मतब है जो फूल गया हो, जो उपर उठ गया हो क्योंकि जब लाज सरती है तो फूल जाती है और क्योंकि खाल उसको जो इसके नहें वो पानी को भाने आने देती है और नीचे गैसे बनती है सरड़ के तो वो फूला देती है तो कहते हैं उस फूली हुई काया को देखो जैसे पानी में जब डेड़ बोली सरड़ जाती है तो फूल जाती है और फूल के उपर आ जाती है आतुरंग बहु संकपंग आतुरंग का मतलब है व्याधी यानि रोग यानि कि व्याधी वाली रोग वाली अब तो वो मर चुकी है तो व्याधी रोग वाली बहु संकपंग बहु संकपंग का मतलब जिसने बहुत सारे संकल्प किये जो बहुत सारे संकलब करते हैं कि यह करेंगे, वो करेंगे, ऐसा करेंगे, वैसा करेंगे, कितने सारे संकलब करता है आदमी जीवन में, मैं यह करूंगा, यह लाँगा, यह गाड़ी, यह खाना, यह पीना, यह बोलना, यह चालना, किरा देखो इसको, जो यह बिमारी है, ज यस माने यह है जो है नथी माने नहीं है और धुबंग माने धुब की या धुब जैसी तिप्थी माने इस्थिति यानि कि यह है धुब जैसी इस्थिति नहीं है अब धुब जैसी इस्थिति क्या होती है यह जो धुब तारा है धुब तारे का इस्थित होना जो फिक्स होना बुद्ध के समय से जाना जाता है, माना जाता है कहता है, धुब तारा नहीं हिलता पूरे जो नशक्त रहें, नक्खत रहें हमारे सारे नक्खतों में जो सौर मंडल है, जो वाईू मंडल है जिसमें सारे सारे तारे रहते हैं उसमें एक्सिस के सीध में बिलकुल धुक तारा आता है धुक तारा कभी नहीं बदलता बारे महिने वो अपनी जगे फिक्स रहता है तो उसको कहते हैं कि ये इस्तिर रहता है ये कभी नहीं बदलता तो वो कहते हैं कि ये जो है ये नहीं है धुक तिठी यानि कि ये जो इस्तिती है ये धुक की तरह नहीं है, ये जो सरीर है, ये इस्थिर नहीं है, ये फिक्स नहीं है, ये नित्य नहीं है, ये तो खतम होना ही होना है, इसको तो रोका नहीं जा सकता, ये वो गाथा कहते हैं, और स्रीमा का जो ये कहानी है, स्रीमा की जो योक्मा है, स्रीमा की जो वो जाता है तब तक रिस्ते में रहता है और जैसे ही मरा नहीं तुरंत रिस्ते खतम हो जाते हैं और वो डेट बोडी हो जाता है लास हो जाता है चाहे वो कोई राजा है चाहे महाराजा है चाहे किसी ने देश बेच के सारा पैसा खाया हो चाहे कोई गरीब हो चाहे कोई भूका हो चाहे कोई नंगा हो सब की लहास के साथ ऐसा ही होता है चाहे किसी ने पापकरम किया है या नहीं किया है बस फरक कितना है कि बहुत ज़्यादा पापकरम करेगा तो सड़ के मरेगा और जब तक उसे जर्म पर जन्म मिलते रहेंगे तो वो सड़े हुए जीवन के ही जन्म मिलते रहेंगे पाप कम नहीं करोगे तो बहुत अच्छी तरह से मरेगा सुख में मरेगा सुख में मरना होता है यानि कि जो बुलकुल शांती से मरता है आग खोल के मरता है, हस्ते हस्ते मरता है, उसको सुख में मौत बोलते हैं और जो बीमार होकर, सर सड़कर, तरफ तरफ कर, एडिया रगड़ रगड़ कर हॉस्पिटल में उसका मुह बंद कर देते हैं, उसके गले को बंद कर देते हैं उसके injection पर injection लगा देते हैं उसको चीखने चलाने भी नहीं देते हैं वो सब सड़ी हुई मौते होती हैं पाप कर्मी हुई मौत होती हैं जितनी मौते हैं आज की जीट में अस्प्ताल में सड़शड़के हो रही हैं और सबने पाप कर्म किये हुए हैं और जो बहुत सांती से मरते हैं उनके बहुत अच्छे कम हैं पुन्य कम हैं ये विपस्तना जो करता है वो बता दिता है वो समझ जाता है तो यहां जीवनकार बरंका भगवान बुद्ध ने बहुत अच्छा बताया और जो सावित्ती की जितनी सतियां हैं वो तो बहुत ही जादा जानकार रही है और उन्होंने बहुत जादा समझाया है धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो ओडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पर चुनल के पहले हैं तंगं सरेन गच्छामू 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 भूतियम् पि दमं सर्णं गच्चाम। दूतियों पि सर्णं सर्णं कच्चाम। बुखियं पी सन्यम सर्णं कच्छामी ततियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी बुखियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी ततियं पी सिन्घं सर्णं कच्छामी ततियं पिगम्मं सर्णं कर्चामी ततियं पिजंदों सर्णं कर्चामी ततियं पिजंदों सर्णं कर्चामी साथु, साथु, साथु कामे सुमिच चरविर्मनी सिखापदं स्माधियामी